तो गाइस प्रीविएस वीडियो दे लेचना आसी हाई फूड मैप लो फूड मैप दा सारा डाइट जेड़ाया सारी लिस्ट जेड़ी है और डिस्कस कीती है अगर तुसी वीडियो नहीं देखी ते तुसी अपनी इरिटेवल बॉबल डिजीज या रेक्टल अलसर या क्रो पूड साओ आपां डिस्कस कीते हैं सो नेक्स्ट होन आओ चलो गाल करिए आपां फाइबर दे बारे फाइबर इंटेक वेरी इंपोर्टेंट भी या बहुत जरूरी भी या फाइबर लेना अपनी डाइट लेकिन बहुत ज्यादा ले लोंगे तामी तंग होंगे लेकिन अगर बहुत काटलाओंगे तामी तंग रहोंगे तो असी बैलेंस बना आके चलना या फाइबर था ठीक है बैलेंस बना के रखना बहुत जरूरी तो साथी डाइट देविच अच्छी मात्रा देविच फाइबर रिच फूट्स फूट्स वेजीटेबल्स होने जरूरी हा लेकिन ओदेविच गलूटन वाले ग्रेंस नहीं होने चाहिए अगर हाइबर रिच फूड गुड फाइबर रिच फूड अगर साथी डाइट चाहूगा ता सानूं कॉंस्टीपेशन नहीं होगी सानूं लूज मोशन देडाया ओदेविच भी फाइबर हेल्प करता है ले अगर फाइबर लेनना सानूं ब्लोटिंग होंदी है ता सानूं सिर्फ फाइबर लेना चाहिए जो के फूड वेजी टेबल्स देविच होंदाया अनाज विच नहीं होंदा ठीक है मैं दुबारा दस दिना फाइबर लेना साथ डेली बहुत जरूरी है उनां कॉंस्टीप यह दिना साधी problem solve हो जानी लो फाइबर डाइट दे विच्छ सम्टाइम्स की हुंदा या इरिटेवल बावल डिजीज वाले जड़े पेशन ने ना उना दे केस्ट अगर आसी फाइबर वदों देया ता साधी कई वर problem भी बदनी शुरू हो जन्दी है उन्होंनों कैस क्यों अपनी डाइट दे विच्छों फाइबर कई वार पूरी तरह ना अलिमिनेट वी करना पेंदा लेकिन अपने इंडिया दे विच्छ जैनेटिकली क्यालो यहां साधी जो लिविंग कंडिशन्स दे हिसाब ना इन्ना सिवेर जड़ाया ओ प्रॉब्लम बहुत काट लोका न पेंदा यह ठीक है सो फाइबर अगेन बहुत ट्रिक्की है इस डिजीश च अपां वदाउना विया लेकिन अगर सानू वदा आके सूट नहीं करदा फिर सानू कटउना पेंदा तो हिट एंड ट्राइल अलिमिनेशन डाइट है हिट एंड ट्राइल काफी सारा कुछ असी अपनी बोड़ी बारे अंदा गो ही सिखाने नेक्स दे विच आजन दाया जड़ी खास तोरते चीज़ां दाते आंदे नाया या डाट इस ग्लूटन फ्री डाइट ते को ए बहुत इंपोर्टेंट है ठीक है ग्लूटन फ्री डाइट रखना तिन मीनियाली मिनिमम अगर स चीज था कई बार इशू आंदा है कि मैं कई बार पिशन नो ग्लूटन फ्री रेक्मेंड कर दाया लेकिन जड़ी डॉक्टर्स ने ओव इस चीज नो रेक्मेंड निकर दे बट इट्स ओके उना दी अपना जो उना दा स्टैंड पॉइंट हा पाम किसे दिनाल हो निकर दे उना दा अपना एक स्टैंड पॉइंट हा लेकिन मेरी जो नॉलेज है ओ ए या कि ग्लूटन फ्री डाइट सान नो रिकवरी दे विच फास्ट हल्प कर दी है क्योंकि ग्लूटन दे नाल जड़ाया इंटस्टाइन्स नो डैमेज हुंदाया ठीक है ते अगर असी ग्लूट डाइट कार्निवोर डाइट दे विच असी टोटली फाइबर चड के अपनी डाइट हंड्रेड परसेंट एड़ी है असी नॉन वेज का लनने या याणिके फिश होगी चिकन हो गया एग बीफ मटन हना यहीं चीजां अपा थुरूआउट दा डे खाने या तेल के ओ मखन अपाँ फैट खाने या अगर अपाँ डैरी प्रोड़क्ट्स लेने या तो सिर्फ चीज या पनीर अपाँ दे विच लेने या ए उस केस देविच होंदा जे देविच सिवेर बहुत हाई लेवल दे उपर जड़ाया फाइबर इंटॉलरेंस हो जबी थोड़ा जया भी फ सूब बोन ब्रॉथ डाइट बोन बोने व्रात दा मतनफ होंदा हडिया तरी कि या उणावान दी तरी या हडिया दा सूब चाहे वो जिकनद ऋभी ठीक है जहें मतन दा होए जहें पिश होवे या कोई वी जानवर दी हडियां स सूब जड़ाया जरत लेक्ध्सरों कि वीत अंतरियां दी रिपेर वास्ते ज़रूरी है नंबर दो अगर साननों आटो इम्म्यून डिजीज आई यानि कि अगर साधे अपने ही स्रीर दे सेल्ज ने साधे बॉडी ते अटेक कर देता हैं मन लो कि ऐसाधा साधे ही बॉडी ने इदे अटेक कर देता है जेदे करके और इसे स्वेलिंग आगई है रेडनेस आगई है जखम बनगे यानि कि हो गया अलसरेटिव कलाइटस हो गया अगर आसी बून ब्रॉथ पीन दे हैं अगर आसी हड़ियां दा सूप पीनने हैं हड़ियां दे सूप च कोछ ऐसे पार्टिकल होंदेने ओ जड़ों साधी बॉडी ची जान देने ता साध्हाइआ इम्यून सिस्टम थोड़े समयली उन आधे पिछे पैजन दा थीक है जड़ों हड़ियां दा सूप पीनने हैं साध्ण इम्यून सिस्टम जड़ा साधी बमारियां बबन दी दूसरे पाष से लग जए। दूसरे पाष ऑगे होगा कि होते हम आएं उनूं करना बंद करने ला पाषिस का पूंजी और छातधिया थीजा और कृते धोकस प्रोंी-दायट कहाँ एक तरूड़ पर देनकन 嗯ydides पैसे अंशेल के इसे हज़ा फ passé็ं यह जातव फिर रहे या ओदे नाड भी ताड़ी बॉडी छेथी रिकवर होनदी अगर तुसी नॉन वेजीटेरियन डाइट नहीं लेंदे तां कॉलाजन था supplement भी मिल दा है ठीक है तुसी collagen supplement भी ले साकते हैं लेकिन एक वेजीटेरियन कॉलाजन मेल दा ओ बिल्कुल नहीं लेना ओ टोटली बेकार है ओदा कोई बेनिफिट नहीं है गा सप्लीमेट तो आनो ही लेना पेड़ना है जो नौन वेज चीज़ां तो बढ़े आया है ठीक है ता साधे पेट दा गुड बेक्टीरिया मर चन दाया ठीक है ओस गुड बेक्टीरिया नो बापस लेके ओना बहुत जिरूरी या तो प्रोबाइटिक कैपसूल या टेबलेट कटो काट देन देवेच तिन वार शुरुवाती टाइन देवेच थी टाइमस पर डे जिडाया तुसी प्रोबाइटिक जरूर लो उस तो बाद आ गया मल्टी वाइटमिन देखो मल्टी वाइटमिन बेरी इंपॉर्ट क्यों तो अपना खाना था जो तुसी खा रहे तो अनों डाइजेस्ट नहीं हो रहा है तो सामनों सिंपल फॉर्म जो विटामिन लेने पेने या एक तो दो टेबलेट पर डे दे हिसाब नाल सो दट साथे बोडी जो कोई निट्रीशनल डेफिशेंसी ना रवे नमबर तिन वाइटमिन डी एधी वीकली डोस लेनी बहुत जरूरी है एक ता एक साथे इम्यून सिस्टम नो ठीक रखदाया दूसरा एक साथे एक नैचरली स्ट्रेस लेवल्स नो भी कंट्रोल च रख दाया ठीक है एंड इंफ्लामेशन नो डाउन करताया नेक्स्ट आ गया ओमेगा-3 ओमेगा-3 लैना वी वेरी इंपोर्टन क्योंकि ओमेगा-3 वी इंफ्लामेशन कटाओ दाया साथे इम्यून सिस्टम नो इंप्रूव कर दाया सो एक तो दो कैपसूल डपेंडिंग अब जरूरी है जिंक साथी इम्यूनिती ली साथी बॉड़ी वी रिपेर वास्ते बहुत जरूरी है एड आइरन फॉलिक एसिड जो के सानू अनीमिया तो बचाओंते नहीं यानि के खून दी कमी तो बचाओंते नहीं तो एस से की सारी लिस्ट ऑफ सप्लिमेंट्स थे के मेन्यू प्लैन साथा डाइट प्लैन के हो जिया होना चाहिए याद रखो जेडिया दाला सबजिया तुसी इंखाणिया ने इस सारी लो फूड मैप होनी है चाहिए ने चीक है तो एदे विच ऑप्शन साथे कुल की की आ साकते के स्वेर दे टाइम असी वीट ग्रास ज जूस ते बोन मुरॉथ ए दो चीजां सी ले सकते हैं अगर लेकन सानु रेक्टल अलसरा ते सानु कबज दी शक्यात रहें दिया फिर असी एलो विरादा कोई जूस भी ले सकते ब्रेकफस्त दे विच धहीं अगेन प्रोबाइटिक ड्रिंक आ गया दो चमज सिलियम हस्क यानि के इसब गोल सॉलिबल फाइबर ते लो फूड मेब वालिया वेजटेबल से दे नाल तुसी चाहो ते एगड वी एड़ कर सकते हो अपनी डाइट दे विच मिट मॉनिंग दे विच कोई भी स्मूधी योगर्ट बेस स्मूधी डैरी फ्री मिल्क यूस कर सकते हैं ता पाती तोरते अवाइड कर गलूटन फ्री रोटी ठीक है गलूटन फ्री रोटी या ब्रेड ओ दे नाल बिना चलके वाली दाल ते कुछ लो फूड मेब वाली लिस्ट वीच वेजटेबल से ऑने दे विच नौन वेजव सूप ठीक है या वेज दे विच सैलड ते एग वा फिश एग वाइट्स तुसी लेना चाहो तुसी ले सक देया पोस्ट इनर देविच लेक्टोस फ्री मिल्क वेजिटेरियन परसन वास्ते इते ओप्शन्स प्रोटीन दे बहुत काटेया सो प्लाट बेस्ट प्रोटीन जेड़ा हम दाया जो के मतरा तो बन दा यह सप्लीमेंट जेड़ा यह तुआडे वास्ते बेनिफीशल रोगा इन्हों तुसी आपने डाइट चे कितना किते इंक्लूड कर सकते हैं सो वीडियो नो पॉज करके तुसी स्क्रीनशॉट भी ला सकते हैं अगर तुसी तो आटा कोई नोन या तुसी खुद इस प्रॉब्लम नाल डील कर रहे हो चाहे रेक्टल अलसरस ना चाहे अलसरेटिव कोलाइटस या इरिटेवल बॉबल डिजीज अगर तुसी परसनली अपने वास्ते डाइट चाहट लेना चौने हैं उदे वेच भी मैं तो आटी हल्प कर सकता हैं लेकिन वैसे जिन्नी लोड हुंदी है मैं उस सारी इंफर्मेशन तो आटे नाल आप प्रेजेंटेशन वीडियो ते वेच डिसकस कर लेगें तो इस प्रेजेंटेशन मेरे व जो आटे आपा किन्ना टाइम लगा देता हर एक कल्ले कल्ले पेशन नो मैं जाके एक अगल्णा नहीं समझा सगदा इन्ना टाइम मेरे कोड भी नहीं है सम्टाइब इन्ना टाइम सुनद वाले कोड भी नहीं हुंदा सु दोस्तो ए सिंगी ओ सारी जानकारी जो मैं अपने कितब बंचो अपने कोर्स अपने करीयर दे वेच प्रैक्टिस कर दे हुए प्लस म्रीजा देनाल डील कर दे होई कठी कीती सी, मैं अपने वल्लो कोशी शेह कीती है कि बद तो बद बिलकुल ओनेस्ट होके तो आदेनाल जानकारी सांजी करना ताके तुआ नू बेनिफिट हो सबी, मिन्नू पताया कि ए टॉपिक बहुत लेंथी सी, मिन्नू ए भी पता कोलन अलसर, रेक्टल अलसर, इंफ्लैमेटरी बॉल डिजीज, अलसरेटिव कोलाइटस देनाल जूज रहाया या ए वीडियो उन्हानू जरूर फैदा खान गया तो आनू डाइट चार्ट भी आपा प्रवाइड कर देता इस वीडियो छे लेकिन फिर भी अगर तो आनू लगदा या के परस्नली तुसी अपने वास्ते कस्टमाइज़ डाइट चार्ट लेना चौने या अपनिया जरूरता वास्ते या कोई चीजा तो आनू हजे भी क्लियर नहीं लग रही है तो तुसी एरुडाइट निट्रीशन यानि के मेरे नल संपर्क भी कर सक देओ, मैं हमेशा तो आड़ी मदत वास्ते त्यार बरते आदा, एरुडाइट निट्रीशन मेरा एही एक गोल या के तो आनू बैस्ट जानकारी ले आके दित्ती जावे, जेले विच निजी सवार्त तो हटके सिर्फ तो आड़ी सेथ नू पहल देदा आरते रहके तो आनू जानकार कर देरो, अगर तो आनूए वीडियोस बदिया लगिया ते तुसी अपने किसे जरूरत मन्द व्यक्ति जेनू लगदाए के पेट दी समस्या हो देनाल, सांजा कर सकते ताके उन्हानू भी फैदा होगे, जान तो पहला एक बार फिर याद करा दमा, चैनल नू यूट्यू तो रहत जीवन जीन, ते अपनी सेथ दा ख्याल रखन, आपा तो आनू मिलांगे अगली वीडियो देविच कुछ होल टॉपिक्स लेके एसे तरह देनाल जानकारी तो आदेनाल सांजी कर देनाल, उदो तक वास्ते तुसी रखो अपना ख्याल तन्वाद